नमस्कार, वंदे मातरम। आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, क्या आपके बच्चे सेंट उर्सुला स्कूल में पढ़ते हैं? पढ़ते हैं तो भी और नहीं पढ़ते हैं तो भी आप इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि सेंट उर्सुला स्कूल के Principal जिनका नाम है रचना सिंह, उन पर और उनके साथियों के ऊपर 9 फरवरी को 420 यानी कि धोखाधड़ी के मामले के सहित अन्य धाराएं दर्ज हुई है। रचना सिंह एमआरबी की सेक्रेटरी हैं, एनडीटीए की ट्रस्टी मेंबर है। जबलपुर CNI 10,000 करोड़ से भी बड़ा मामला जो है, जिसमें पीसी सिंह से जुड़े मामले में सबसे करीबी जताई जाती है, उनमें भी इनका नाम आ रहा है। और ऐसे कई मामले हैं जिनमें रचना सिंह का नाम लिप्त है और रचना सिंह ऐसे करके बहुत फेमस पर्सनालिटी बनते जा रही हैं। अब रचना सिंह के ऊपर जब 420 सहित अन्य मामले दर्ज हुए उनके साथियों पे और उन पे, तो उन्होंने कोर्ट में एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई किया। अब कोर्ट से जो ऑर्डर आया उसमें यह साफ लिखा हुआ है कि जब तक आईओ इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो है, जो इन्वेस्टिगेट कर रहा है पुलिस, वो जब तक अपना से दर्ज नहीं करते हैं कोर्ट में, तब तक उन्हें अरेस्ट ना किया जाए। अब 16 फरवरी को इस पे क्या होता है उस पर भी हमारी नज़र बनी हुई है। अब दूसरी बात ये, रचना सिंह एक अच्छे पद पे है, एक जाना माना स्कूल है, सेंट उर्सुला स्कूल है nagpur का, वहाँ के Principal है। और आप स्कूल के हेड मिस्ट्रेस कब से हैं? सेंट उर्सुला के
2001, फर्स्ट अक्टूबर 2001।
से अभी तक हैं आप?
जी।
अच्छा, आप कब तक रहेंगे? अब रिटायरमेंट का क्या, अभी कितना समय बाकी है आपको?
जो जनवरी 24 में रिटायरमेंट है मेरा।
और वहाँ के Principal पे अगर 420 धोखाधड़ी सहित अन्य मामला दर्ज होते हैं तो कम से कम अपनी छवि साफ होने तक तो इन्होंने इस्तीफा दे ही देना चाहिए। और खास करके Principal और एमआरबीई की सेक्रेटरी, इन दो पदों से उन्होंने इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि जब तक इनकी छवि साफ नहीं होती तब तक एक बच्चों में भी, स्कूल के बच्चे, अगर कोई स्कूल के बच्चों को ये कहता है अच्छा तुम उसी स्कूल में पढ़ते हो जहाँ के Principal पे 420 के मामला दर्ज हैं, बच्चों पे क्या बीतेगा? एक पेरेंट्स, एक अभिभावक अगर इस चीज़ को देख रहा है, इस वीडियो को देख रहा है, कोई अभिभावक को बोले, एक पेरेंट्स को बोले, अच्छा आपके बच्चे उस स्कूल में पढ़ते हैं जिस स्कूल के Principal के ऊपर धोखाधड़ी के 420 के सहित अन्य मामलाएं दर्ज हैं, कि आप उस स्कूल में पढ़ते हैं, आपके बच्चे जिस स्कूल, जिस स्कूल में के Principal के ऊपर जबलपुर मामले में, पीसी सिंह मामले में 10,000 करोड़ से भी ज़्यादा के मामलों में उनका नाम आया है, नोटिस आया है। अगर ये कहें कि एनडीटीए के ट्रस्टी होने के बाद जो नई बॉडी 2021 में बनी उसमें गेसन्स शोरूम मामले में लगभग करोड़ों का हेर घोटाला देखा जा रहा है, कम रेट में उन्होंने ज़मीनें दे दिया सदर जैसे क्षेत्र में, तो क्या उस पेरेंट्स पे, उन बच्चों पे क्या बीतेगी? एक सोचने वाली बात है। तो सूत्र ये बताते हैं कि जब तक इस पे कोई फैसला नहीं आता और छवि साफ होने तक एक Principal के, सेंट उर्सुला स्कूल के जो Principal है उस पद से और एमआरबी के सेक्रेटरी के पद से क्या रचना सिंह को इस्तीफा नहीं देना चाहिए? रचना सिंह पे आरोप है कि CNI church of north India गोल्डन जुबली यानी कि पचासवीं वर्षगांठ मनाने में इन्होंने लाखों का इन लोगों ने मिल करके चूना लगाया है। अब कैसे, वो भी मैं आपको बताता हूँ। जब मैं हमने इंटरव्यू में रचना सिंह से पूछा कि क्या आपको 80 लाख रुपए की परमिशन या फिर आपने लिख कर ऐसा कुछ दिया था, तो उन्होंने बोला कि नहीं, हमने ऐसा कुछ नहीं किया था, इसकी हमें सिर्फ ये परमिशन हुई थी कि आप प्रोग्राम ले सकते हैं। गोल्डन जुबली का खर्चा एक करोड़ अड़तीस लाख रुपए था क्या?
हाँ था ना, बट नहीं, परमिशन उसकी नहीं थी।
और आपको परमिशन अस्सी लाख रुपए जमा करनी।
परमिशन सेवन सी के अंतर्गत में आप प्रोग्राम कर सकते हैं और कलेक्शन कर सकते हैं। उन्होंने कभी कोई टारगेट नहीं दिया था।
लेकिन हमारे पास एक कॉपी है जो चैरिटी कमिश्नर के तरफ इन्होंने जमा किया था रचना सिंह और उनके साथियों में, उसमें साफ लिखा हुआ है, जिसको आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। सेकेंड पेज में ये लिखा हुआ है कि अंदाज जमा होने वाली राशि और अंदाज खर्च होने वाली राशि 80 लाख रुपए। ये तो इन लोगों ने ही लिख कर दिया है। एक बड़ा विचित्र सी चीज़ें आती हैं जब कैमरे के सामने आकर के कोई अपनी चीज़ों को इस तरीके से डिनाई करते। एमपीडी 1950 41 सी अंतर्गत क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। उस 41 सी अंतर्गत चैरिटी या फिर रिलीजियस अगर कोई प्रोग्राम है तो इसके लिए उस अंतर्गत परमिशन दी जाती है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे तो CNI का CNI का बर्थडे सेलिब्रेशन चल रहा था, पचासवीं वर्षगांठ चल रही थी, क्योंकि पूरे चर्च ऑफ नॉर्थ इंडिया के पूरे भारत भर में लगभग 15 लाख सदस्य हैं, मेंबर है, लेकिन बुलाया कितनों को जाता है? हजार से 1200 लोगों को बुलाते हैं। ये कौन सा आपका रिलीजियस प्रोग्राम है क्या? 15 लाख लोग जहां आप वहां 1200 में एक प्रोग्राम कर ले, तो क्या ये सारी चीजें लाखों रुपए गमन करने के लिए एक प्लानिंग की गई थी? एक बड़ा सवाल उठता है। 80 लाख का परमिशन, एक करोड़ एक करोड़ अड़तीस लाख रुपए का खर्च, ये सब अपने आप में एक बड़ा सवाल जरूर उत्पन्न करता है। अब देखते हैं कि 16 फरवरी को क्या होता है। जिन्होंने मामला दर्ज किया उनका नाम प्रशांत सतरारकर है। और दूसरी बात, 13 फरवरी को भी school tribunal CBSE, bishop CBSE, bishop Cotton CBSE जो स्कूल है उस पर भी 13 फरवरी को एक फैसला आने वाला था, उस पर भी हमारी नज़र बनी हुई है। हर खबर आपको हम हर खबर में सबसे आगे रखेंगे। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ सिर्फ INBCN news पे। जय हिंद।